हेलो फ्रेंड्स आज मैं शेयर करूँगी स्वाजन के पत्ते की रसेपी इसके बहुत टेस्टी एंड क्रंची पकोड़े बनते हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ये वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा तो चलिए बनाते हैं स्व क्वची बेसन हल्दी रेचीली पौणर धनया पौदर ब्लैक पैपर पाउडर जीला पौडर और नमक शाद अनुसा डलेंगे अब इसमें लेशन और मिर्चच का पेस्ट डालकर इसे अच्छे से Mикс कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स क करेंगे इसे हमें ज्यादा गिला नहीं करना है इसे हमें थोड़ा हाड ही रखना है क्योंकि नमक डालने के बाद ये पानी छोड़ने लगता है और अगर आपको गिला ज्यादा लग रहा हो तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन एड़ कर सकते हैं अब चाहे तो इसमें दो स्प पर डाल कर मीडियम फ्लेम पर इसे हम पकाएंगे और उसे बीच-बीच में पलटकते जाएंगे ताकि दोनों साइट से अच्छे से पक जाए आप चाहे तो इसे डीप फ्राइ भी कर सकते हैं सोयजन की पत्ते की पकोड़ी को आप धनिय पत्ते की चटनी या अपनी पसंद की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं हमारा क्रिस्पी क्रंची सोयजन के पत्ते की पकोड़ी बनकर तयार है आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कॉमें शेक्शन में जरूर बताईए